नमस्का, मैं हो ससी, आईयो जर्खंड की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं जर्खंड में 24 सितंबर से खुलेंगे कक्छा 6 से 8 तक के स्कूल जर्खंड के सरकारी और गयर सरकारी स्कूल में कक्छा 6 से 8 तक की कक्छाए 24 सितंबर से सुरू होगी बता दे अभी online कक्षाई चल रही है कक्षा 6 से 8 तक की कक्षाई अब offline चलेगी इसे लेकर स्वमवार को स्कूली सिक्षा यमसक्षर्टा विभाग ने आदेश जारी किया है बता दे स्कूली सिक्षा यमसक्षर्टा विभाग के जारी आदेश में कहा गया है कि स्कूलों को इसी के अनुरूप अपनी त्यारी करनी है इसमें ओफलेंड कक्छाओं को लेकर तमाम सर्ते वही होगी जो कक्छा नौ से बराहमी के लिए स्कूल को खोलने को लेकर जारी की गई थी बतादे जार्खन में लवग अठारा माबाद कक्छा चटी तथा सात्वी और पांच माबाद कक्छा आठवी के बचों की ओफलेंड पढ़ाई सुरू होगी बंगाल की खाडी में आय चक्रवाद के करन सोमवार को जार्खन के पच्छमी भागों में भारी बारिस होई मौसम विभाग ने अपने पुर्वान मन में बताया कि अगले चार से पांच दिनों के दोरान अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाओ की समभना नहीं है राज के दक्षनी भागों में एक से दो अस्थानों पर भारी बारिस हो सकती है जब कि राची समेत अने जिलों में बारिस के साथ बजरपात की भी असंका है कक्षा छो से आठ इस्कूल खोलने सम्मंधित गाइडलाइन राज्य के सभी इस्कूल जहां कक्षा छो से आठ तक ही पढ़ाई होती है क्रोना गाइडलाइन का हाल में पालन करना होगा सभी सम्बंधि सिक्षकोका इसकूल आनने से पूर्व क्रोना भैक्सिन का एक डोज लेना आनिवार्य होगा सभी सिक्षक मास्क का हमेस्षा उपयोग करेंगे इसकूल का संचालन सुबा 8 बये से लेकर दोफर 12 बये तक होगा सभी इसकूल में सत परतिसत्रिक्ष को क्यों पस्तिती हो इसकूल खोलने से पहले इसकूल परिसर, कलासरूम, पर्योगसाला, लाइबरेरी समेत अने छेतर जहां छात्रों का आना जाना होगा उसे सेनिटाज करना होगा इसकूल के अंदर और बाहर साप सफाई पर ध्यान देना होगा कक्षा 6 से 8 के छात्रों के पास कलासरूम में आने का बिकल्प होगा इसके लिए पेरेंट्स के लिखित समती अनिवार्य होगी टीचर और स्टूडेंट सोसल डिस्टेंसिंग का हर हाल में पालन करेंगे वहीं इसकूल में प्रात्ना सभा तथा किसी भी परकार का साम्मों का संस्कृतिक कारेकरम आधिक आयोजर नहीं होगा इसकूल के अंदर स्टूडेंट को टीफिन बोक्स लाने के अनुमती नहीं होगी इसकूल में साबुन से हाथ धोने की वेवस्ता इसकूल परबंधन को करनी होगी जार्खन में मिल्क बैंक सुरू करने की त्यारी मिलेगा मा का दूद जार्खन सरकार का स्वास्त विभाग ब्लोट बैंक की तरज़ पर राज में मिल्क बैंक सुरू करेगा स्वास्थ विभाग के अपर मुक्स अचीव अरून सिंग ने सोम और को जार्खन राज एड्स नियंत्रन सोसाइटी के प्रतिभा सम्मान समारों में स्वास्थ मंत्री बना गुपता को फस्थिती में या गोसना की मिल्क बैंक दरसल मदर मिल्क बैंक होता है जो मा के दूद से वंचित बचों के स्वास्थ के लिए काफी मददगा सावित हो सकता है अपरमुक सचीव अरुन सिंग ने कहा कि आने वाले दिनों में बलड बैंक के तर्ज पर मिल्क बैंक की अस्थापना स्वास्थ विभाकियोर से की जाएगी ताकि मा के दूद से वंचित जरूरत मंद नवजात सिशुओ मिल्क बैंक के माद्यम से दूद मुहया कराया जा सके जार्खन के सभी थानों में लगेगा CCTV कैमरा है जार्खन के सभी थानों में CCTV कैमरे लगाने की त्यारी है जिसकी जिम्यदारी जार्खन एजेंसी फोर प्रोमोशन अफ इनफोर्मेशन टेकनोलोजी को दिया गया है इसके साथ ही जैप आईजी ने थानों में CCTV कैमरे लगवाने को लेकर सर्वे वह इसे समंधित अन्यमस होदों को प्रस्ताव लगभग त्यार कर लिया है इसे केंद्र को भेजा जाएगा कैमरे देश के सभी थाने में CCTV कैमरे लगाने के देश की महत्वकांची योजना के तहट लगाए जाएंगे बता दे इस पर आने वाली लागत भी केंद्र सरकार ही वहन करेगी किसानों के अंदोलन में 27 को भारत बंद का समर्थन जारखन के गयर भाजपाई दलोक के नेताओं ने समर को कांग्रेस मुख्याले में बैठक कर केंद्र सरकार की नीतियों परचार्चा की और देश में बढ़ रही मांगाई संसाधनों के गलत इस्तेमाल के लिए केंद्र सरकार को दोसी ठाराया परदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकूर ने बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने जिस परकार से पेगासा सैन्य निगरानी एस्पाई वेयर का अवैध उपयोग किया कोविड-19 में हमारी का घोर कुप्रवंधन बढ़ती मुद्राजफिती एवा महांगाई के साथ साथ बढ़ती बेरुजगारी परचार्चा करने से इनकार किया है हम इसकी कडिनिंदा करते हैं मुख्य मंत्री दुमका से सोना सोबराम योजना सुरू करेंगे सिर्फ दस रुपे में धोती साड़ी लूंगी मुख्य मंत्री हमान सुरेन बुद्धवार को दुमका से सोना सोबराम योजना की सुरुवात करेंगे राज सरकार गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को सिर्फ 10 उर्पे में धोती, साड़ी व लोंगी देगी बता दे जोजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले संतावन लाख परिवार को एक साड़ी और एक लोंगी या धोती अनुदानित धर पर उपलवद कराई जाएगी पात्र परिवार को साल में दो बार अनुदानित धर पर दस रुपया में वस्तर दिये जाएंगे केंद्र की तर्ज पर लागू करे आरक्षन दिपक परकास भाजपा के परदेश अध्यक्ष दिपक परकास ने हिमन सरकार पर आरक्षन के नाम पर गुमराह करने कारूप लगाया है उन्होंने कहा कि केंद्र में पिछडों के लिए 27% और आर्थिक रूप से पिछड़े वर के लिए 10% आरक्षन लागू है राजी सरकार जानता को दिख भरमित न करे केंद्र सरकार की तरह जारकण में भी आरक्षन लागू करे एबाते दीपक परकास ने सोमार को भाजपाप परदेश कर्याले में सन्वादत्त समेलन के दोरान कही है जारकण में कुरोना के 9 नए केस मिले हैं जो राची से 5, पूर्वी सिम्हूं से 3 और बोकारो से 1 सामिल है जारकण में कूल एक्टिव केस की संख्या 55 है भारत में 24 और 897 में नए केस मिले हैं भारत में कूल एक्टिव केस की संख्या 3,2,311 है हजारी भाग में इंटर की छात्रा के साथ गयंगरे 5 यूकों ने की दरिंदगी हजारी भाग के दारू में इंटरमीडियेट में पढ़ने वाली एक दलित चात्रा से पांच यूकों ने समोहिक दुसकर्म किया लड़की की हलात बिगणने पर सोमवार को उसे से एक भीखारी मेटकल कोले अस्पताल लाया गया बतादे इसके बाद पूलिस को मामले की जनकारी होई पीड़ता की परिजनों के मुताविक बच्ची से 18 सितंबर की भोर में समोहिक दुसकर्म किया गया उस समय वह तीन अन्य सहलियों के साथ साथ सोच के लिए घर से बाहर निकली थी जारखन के कल्कुलेटर ब्याज ने बनाए 26 रिकोर्ड रांची के रहने वाले जुडवा भाई बिराट माकन और बिराज माकन जारखन के कल्कुलेटर ब्याज के नाम से जाने जाते हैं बदादे एक देश के पहले ऐसे दो बच्चे हैं जिन्होंने उल्टा पहड़ा पढ़ने की अध्भूत पदती से इंडिया बुक आफ रिकोर्ड में अपना नाम सबसे अनोखे काटेगरी में दर्ज करवाया है ए बच्चे एक से लेकर सो तक का पहड़ा उल्टा सिधा और एस्क्वायर तथा क्यूब रूट फटा फट सुना सकते हैं इन दोनों बच्चों ने मिलकर छो नए वर्ल्ड रिकोर्ड बनाए हैं इन दोनों बच्चों के पिता गगन माकन गनित के सिक्छक हैं ज्यारखन में सुधा दूद में प्रती लीटर दो रूपय की ब्रीधी राइधानी राची सहीद ज्यारखन में सुधा दूद अब महांगा हो गया है बचादे सुधा दूद में प्रती लीटर दो रूपय की ब्रीधी की गई है यह दूद 21 सितंबर से बढ़ी हुई कीमत पर मिलेगा कमफेट की प्रोग्रामिंग कमेटी के बैठाक में निनाई किया गया है उलेखनी है कि इसे पहले सुधा दूद की कीमत 7 फरवरी 2021 को बढ़ी थी 7 महिने बाद एक बार फिर दूद की कीमत बढ़ी है OBC आरक्षन पर कॉंग्रेस का धरना आज जारखन परदेश कॉंग्रेस OBC बिभाग के तत्वधान में राजधानी में राजभवन के समक्ष सहित सभी जीला मुख्याले में OBC वर्ग को 27% आरक्षन दिलाने कीमाम को लेकर मंगलवार को धरना का उजन किया गया है OBC बिभाग के प्रस्तावित धरना कारेकरम में जारकन परदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष राजध ठाकूर सहित वरिष्ट कॉंग्रेस नेतागन उपस्तित रहेंगे परदेश कॉंग्रेस OBC विभाग के चेर्मेन अभिलास साहू ने बताया कि धरना को लेकर सभी जीला इकाई ने अपने जीलों में बैठक आवेजित कर त्यारी पूरी कर ली है अनुबंध कर्मियों ने नेपाल हाउस का घिराव किया अस्थाय नियोक्ति की मांग को लेकर अनुबंध पाराची कित्सक कर्मि संग ने सोमवार को नेपाल हाउस सचिवाले का घिराव किया कर्मियों ने मुखे गेट बंद कर दिया और 9 घंटे तक डटे रहे इस दोरान उन्होंने अपनी मांगो के समर्थन में नारेबाजी भी की मेन गेट जाम रहने की वज़े से अधिकारियों को पीछले गेट से सचिवाले में परवेश करना पड़ा वही साम साथ बज़े अधिकारियों के अस्वासन के बाद अनुबंद कर्मियों ने घिराव समाप्त किया है कर्मियों ने चेतावनी दिया है कि अगर उनकी मांग पर विचार नहीं हुआ तो वे मंगलवार को फिर घिराव करेंगे ग्रीह मंत्री अमीद सा से 26 को मुखातिब होंगे स्थिये महमांत केंद्रिये ग्रीह मंत्री अमीद सा 26 सितंबर को सभी राजियों के मुख मंत्री मुख सची वर डीजीपी के साथ बैठक करेंगे बैठक अभी से राजियों में नक्सलियों की गतिविधिया है बतादे नक्सलियों की गतिवीधियों के रोक्ताम की जा रही करवाई वो चलाये जा रहे अव्यान के बारे में गिरी मंति जनकारी लेंगे और अवस्यक दिशानिदेस भी जारी करेंगे बतादे अगामी 26 सितमर की बैठा को लेकर पुलिस मुख्याले में इसे समन्दीत उपलब्धियों वकी गई करवाई से समन्दीत फाइल तेयार की जा रही है स्वास्त विभाग के कर्मियों का बेतन बढ़ा स्वास्त विभाग के अंतरगत कार करने वाले मल्टी परपोज वर्कस के वेतन बढ़ोतरी के मसले का तकरीबन समाधान निकाल लिया गया है बतादे सोम वर्को स्वास्त मंत्री बाना गुपता के अज़्दक्ता में होई बैठाक में MPW का बेतन बढ़ाकर बी सेर 500 रुपे करने का निने लिया गया मंत्री ने निर्देश दिया कि इसे जुड़ी संचीका से जुड़े कामकाज का निप्टारा अगले 15 दिर्म में कर लिया जाएगा सरकार के इस निर्दाय के बाद MPW एम करमचारी संग ने अपने तीन मा पुराने अंदोलन को अस्थागित कर दिया है जारखन में IS अधिकारी रायस्वरी बी वर नेहा को अतिरिक्त प्रभार जारखन की मन्रेगा आयुक द्रायस्वरी बी और सरम नियोजन एम प्रसिक्षन विभाग की निदेशक नेहा अरोडा को अपने कारियों के साथ साथ अतिरिक्त प्रभार दिया गया है वही जमसेदपुर में ITDA के प्रयोजना निदेशक चंद्रसेखर परसाथ को खाद्य सरवजनिक वित्रन एम उभगता मामले विभाग का आपवर सचीव बनाया गया है इस समद में कार्मिक प्रसासनिक सुधार एम राजभासर विभाग नहीं सुचना जारी कर दी है बिहार के राज़ेपाल पहुंचे बाबा नगरी बाबा भोले नात की पुझा अर्चना करने बिहार के राज़ेपाल फागू चोहान सोमवार को देवगर पहुंचे पूजा के बाद राजे पाल स्री चुहान ने कहा कि बाबा सब जानते हैं पिहार और जहारखण की जानता को बाबा का ही सहारा है इसलिए कभी भी यहां की जानता को कोई कुछ भिगाड नहीं पाएगा बता दे यहां पहुंचने पर राजेपाल स्री चोहान को करे सुरक्षा गहरे के बीच मंदीर के परसासनिक भवन में ले जाया गया यहां आने पर मंदीर इस्टेट पुरोहित स्रीनाथ पंडित नेराजेपाल को विधी पुरुवक संकल्प एवं पंच देवता पुजा के बाद रुदरी पाट संपन कराया उसके बाद महा महिम को बाबा मंदीर के गर्वगिरी में ले जाया गया माद दुरुगा की परतीमा वकल से यात्रा को लेकर डीसी से मांगी अनुमती लोहरदागा केंद्रियत दुरुगा पुजा समित्ति के अध्यक सुमीत राय ओर्फ डवलू के नेत्युत में सोमार को एक प्रतिनेदी मंदर लोहरदागा के डीसी दिलीप कुमार टोपो से मिला इस दोरान ज़ारखंड की हेमन सुरेन सरकार द्वारा जारे दुरुगा पुजा गारिलाइन का पालन करते हुए या आगरा किया गया की दुरुगा परतिमा का नेवान पहले से ही सुरू हो जाता है आएसे में उसमें अब बदलाव की गुणजाईस नहीं है किर्पया उसे या थावत रहने दिया जाए इसके साथ ही कलस्यात्रा की अनुमती देने का भी आगरा किया गया ज्यारखन से दो पी एलेफाई के नक्सली गिरफ्तार पूलिस बल्क के जवान द्वारा नक्सली संगठी पी एलेफाई के दो सक्रिय संगत्राईस गिरफ्तार के जेल भेज दिया गया है बतादे गिरफतार पी एलेफाई संगठन के सदस्यों में किसको थाना छेत्रे के सेमरी डी निवासी 23 वरसिये संदीप भगत यम किसको अमबा टोली 23 वरसिये अबारिक अंसारी उर्फ छोट्टू सामिल हैं गिरफतार नक्सली संगठन के सदस्यों के खिलाप कोई अपराधिक मामले भी दर्जाएं ज्यार्खन में एक लाख का इनामी नक्सली आरेश्ट भागपा मवादी के खिलाप गुमला पूलिस वर स्यार्पी एफ तो 18 बटालियन को बड़ी सफलता मिली है बता दे सियार्पी एफ ने भागपा मवादी के एक लाख रुपे के नामी हार्टकोर नक्सली राकेश उरां उर्फ मानकी उरां को गिरफतार कर पूस्तास के बाद सोमवार को उसे जेल भेज दिया गया बता दे मानकी के पास से आईडी बनाने की समागरी भारी मातरा में मिली है पूलिस ने पिस्तोल वा गोली भी बरामत की है अक्टूबर से जार्खंड के आटो चालको को ड्रेस पहनना जरूरी एक अक्टूबर से जहारखन के अटो चालकों के लिए ड्रेस पहनना जरूरी कर दिया गया है बतादे ड्रेस बनाने के लिए सितंबर का पूरा महिना दिया गया है साथ ही राजधानी राची के कुछ रूटों पर भाड़ा बढ़ाने का फैसला भी लिया गया है बता दे पिछले दिनों आर्टीये सर्जीव निरंजन कुमार ने बिभीन आटो यूनियन और जार्खन यातरी संग के साथ बैठक की थी प्रधान मंत्री आवासोईना के तहत राजधानी राची में नगर निगम को अलग अलग वाडो में 11,964 घर बनाने का लक्ष मिला है यहाँ बीत वर्ष 15,16 में पीएम आवासोईना के तहत जब काम शुरू हुआ था तब 55 वाड थे लेकिन बीगत नगर निगम चुनाव के पूर्व परी सीमन के तहत अब वाडों की संख्या घट कर तीरपन हो गई है लिहाजा अब तक सभी तीरपन वाडों में 8 हेर घरों का निर्मान किया जा चुका है वहीं 600 से 700 आवासों के छट की ढलाई भी चल रही है इट भठो और क्रेसर की होगी जाच इट भठो और क्रेसर में काम करने वाले मजदूरों के निबंधन की जाच की जाएगी बीना निबंधन वाले मजदूरों से काम कराते पाए जाने पर उनके संचाल को परकरवाई होगी और क्रेसर बंद कर दिये जाएगे इसकी जाज के लिए जीला पर सासन की टीम छापे मारी करेगी इस दोरान मजदूरों को दी जाने वाले मजदूरी और अने सुवधाय की जनकारे भी हासिल की जाएगी इसके लिए टीम का गठन किया गया है धन्यवाद यादि आप चैनल परना है होते चैनल को सब्सक्राइब कर बाल कावल आइकन दबए सासा वीडियो के एक लाइक कर अपनी दोस्तों के बाड़ से पेस्बूक ट्यूटर इंस्टाइग्राम पर सेयर करना ना भूले साथी साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना प्यारा सब फिड़बैक अवसे दे थैंक्यू